नमस्कार दोस्तों इस संसार में किसी भी टीचर या फिर किसी भी स्टुडेंट के पास जादू की छड़ी नहीं है तो आज के समय में competition को beat करने के लिए successful होने के लिए थोड़ा hard work, थोड़ा smart work करना पड़ता है और साथी साथ थोड़ा patience भी रखना होता है तो इसी सीख के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो का आज का हमारा topic है श्याल तो वीडियो को ध्यान से देखिए, last तक देखिए हो सके तो एक pain copy लेकर notes बनाईए वीडियो को इस तरह से देख देखके ही आप धीरे धीरे अपना concept clear कर सकते हैं जिससे competition में select होने की आपकी probability बढ़ती चली जाएगे तो आए समस्ते हैं चाल को देखिए physics में कुछ quantities ऐसी होती है जो किसी भी object के motion state या फिर dynamic state को represent करती है यानि कोई भी pain अगर विरामा वस्था में होगा तो उन भातिक राशियों का कोई भी मतलब नहीं होगा पर कुछ भातिक राशियां ऐसी होती है जो pain के dynamic state को represent करती है जैसे विस्थापन, displacement ये तभी किसी भी object में आएगा जब object move करेगा जैसे वेग, जैसे तुवरण, जैसे समवेग, जैसे गति जूर्जा ये सारी की सारी भातिक राशियां पिंड के गत्यात्मा का वस्था यानि की dynamic state से related होती है अब आप सोच रहे होंगे वेग और चाल में क्या फर्क होता है कई बार हम confused रहते हैं कि what is the main difference between velocity and speed देखें, velocity यानि की वेग एक सदिसराशी होती है और किसी भी सदिसराशी में दो चीजे होती है एक परिमाड यानि magnitude यानि उसकी value और दूसरा दिशा, direction तो वेग का जो परिमाड है, वेग की जो value है वेग का जो magnitude है, वेग का जो मान होगा उसे ही हम चाल कहते हैं जैसे अगर आप बता रहे हैं किसी भी rocket के बारे में कि कोई rocket 20 meter per second से upward direction में जा रहा है तो यह आपने velocity बताई क्योंकि आपने magnitude भी बताई और आपने direction भी specify किया पर इसमें 20 meter per second उस rocket की speed होगी वैसा ही मान लिजी आप किसी train के बारे में कहता हैं कि कोई train 60 km प्रती घंटे की रफटार से पूरब की दिशा में जा रही है तो यह आपने velocity बताई पर उसमें जो 60 km per hour है वो train की speed है तो आई होब आपको वेग में और चाल में जो difference है वो clear हो गया होगा तो चाल एक ऐसी भहतिक राशी है जो किसी भी पिंड के dynamic state को represent करती है चाल तभी होगी जब कोई भी पिंड motion में होगा फिर साथी साथ चाल के बारे में और चिज़े देखते है चाल एक अधिश राशी होती है उसके बाद चाल एक व्यूत्पन भौतिक राशी है भौतिक राशीयां दो प्रकार की होती है मूल भौतिक राशी fundamental physical quantity और derived physical quantity तो चाल fundamental physical quantity नहीं है it is a derived physical quantity फिर देखिए चाल आपके SSC, railway और state level के जो competitive exams होते हैं उसके लिए खासा important है इसे कई बार question पूछे गए हैं और आने वाले time में भी पूछे जाएंगे फिर चाल का दो भौतिक राशीयों से बड़ा गहरा संबंध है एक को हम कहते हैं दूरी, distance और दूसरा है time यानि की समय अब चाल का इन दोनों भौतिक राशीयों से क्या संबंध है चाल का formula क्या होता है चाल की unit क्या होती है वो धीरे धीरे एक एक करके हम देखेंगे तो आई होब आपको चाल के बारे में basic concept clear हो गया होगा अब आगे चलते हैं अब यह समझते हैं कि चाल का classification क्या है चाल कितने प्रकार का होता है तो ऐसे तो physics में आप कई तरह का चाल पढ़े होंगे सुने होंगे जैसे कि ताच्छनिक चाल जैसे कि ओसत चाल जैसे एक समान चाल ओसमान चाल वर्ग माध्यमूल चाल पलायन चाल पर यहां हम लोग जो competition के point of view से important important चाल है सिर्फ उन्हीं को touch करेंगे उन्हीं को देखेंगे तो चाल का सबसे पहला classification देखते हैं चाल का पहला वर्गी करण देखते हैं इस आधार पर चाल दो प्रकार की होती है पहले को हम बोलते हैं एक समान चाल यानि कि uniform speed अगर आपकी चाल न बढ़ रही है न घट रही है हमेशा एक समान बनी हुई है तो इसे हम एक समान चाल बोलेंगे uniform speed बोलेंगे जैसे अगर कोई भी object है यह हमेशा 10 km पर आवर से ही गती कर रहा है इसको जो भी चाल होगी उसे हम एक समान चाल कहेंगे एक समान चाल के लिए हम एक formula यूज करने है चाल is equals to distance upon time चाल बराबर दूरी बटा समय इस सुतर का प्रयोग तभी और केवल तभी किया जाता है जब पिंड की जो चाल है वो constant होती है अगर चाल बढ़ेगी या फिर चाल घटेगी तो हम ये formula यूज नहीं कर भाएंगे दूसरी जो चाल है वो औसमान चाल होती है यारी अगर गती करते हुए पिंड की चाल बढ़ रही हो या फिर घट रही हो तो वो औसमान चाल हुआ और समान चाल कैलकुलेट करने के लिए हम गती के समिकरणों का प्रयोग करते है वी इक्वाल्स टो यू प्लस 80 वी स्क्वार इस इक्वाल्स टो यू स्क्वार प्लस 2 एस और एस इस इक्वाल्स टो यू टी प्लस हाफ 80 स्क्वार इस formula में ए ए acceleration है accelerated motion जब ही होता है तो चाल बढ़ती है और जब हम break वेगरा मारते हैं और pin में मंदन उत्पन होता है तो चाल लगातार कम होती है इस formula से आप ये वाला formula प्राप्त कर सकते हैं अगर मान लीजे कोई भी pin जिस पर acceleration की value 0 हो जाए तो अगर इस formula में आप acceleration को 0 कर देंगे तो हमें मिलेगा S is equals to UT इस formula में वैसे तो S displacement यानि की विस्थापन होता है पर अगर pin की गती सरल रेखा में हो रही हो और pin रुकने के बाद वापस ना है तो दूरी और विस्थापन दोनों बराबर होंगे तो अगर सरल रेखी गती है और pin रुकने के बाद वापस ना ही आता तो हम इस S के स्थान पर दूरी लिख सकते हैं इस formula में U ऐसे तो प्रारंभिक वेग होता है पर अगर acceleration की value 0 होगी तो प्रारंभिक वेग, बीच का वेग, अंतिम वेग सब एक समान होगा तो आप इसकी जगह वेग का परिमाड यानि चाल लिख सकते हैं और T है, सम है तो देखें, यहां से आपको यह formula मिल जाएगा चाल बराबर दूरी बटा सम है तो यह जो formula है, वो basically इसी से deduct होता है इसी formula में, एक special case में जब acceleration की value 0 होगी यानि जो object का motion है, वो uniform होगा तो हम चाल बराबर दूरी बटा समय यूज करेंगे फिर चाल का अगला वर्गी करण देखते हैं अगला classification देखते हैं चाल इस classification में भी दो तरह की होती है एक को हम बोलते हैं, ताचछणिक चाल यानि instantaneous speed अब ये instantaneous speed क्या चीज है? किसी भी object को हम जिस particular moment पर देखते हैं उस particular moment पर उसकी जो भी चाल होगी वो उसकी ताचछणिक चाल कहलाईगे हो सकता है आगी जाने पर उसकी चाल बढ़ जाए हो सकता है आगी जाने पर उसकी चाल घड़ जाए वो उस वैकिल की ताचछणिक चाल को ही बताता है जैसे ही आप accelerator लेते हैं तो आपका जो speedometer का काटा है वो उपर जाता है वो ये बताता है कि आपकी चाल बढ़ रही है जब आप brake मारते हैं तो काटा पीछे आता है वो ये बताता है कि आपकी चाल घट रही है लिजे कोई जर्नी कर रहा है उसमें आप पॉइंट A से पॉइंट B तक जाने वाले हैं पॉइंट A से B तक जाने में आप बीच की कुछ जर्नी को किसी अलग स्पीट से ट्रेवल करते हैं फिर बीच की किसी जर्नी को किसी अलग स्पीट से ट्रेवल करते हैं और चाल की इस तरह से define की जाती है औस चाल को हम भी बार से represent करते हैं औस चाल होती है कुल चली गई दूरी आपने जितना भी distance travel किया divided by total time यानि कुल समय तो कुल चली गई दूरी और कुल लिए गई समय का जो ratio है जो अनुपात है वही औस चाल होती है इसमें वो time भी समयलित होगा जो आपने rest लेने में बिताया था तो यहां से यहां तक का time प्लस यहां से यहां तक का time प्लस 5 मिनट, 10 मिनट जो आपने rest लिया चाय पिया वो time प्लस यहां तक का time यानि जर्नी का total time हमें लेना है तो आउसत चाल कुल चली गई दूरी बटे में कुल लगा समय इस फॉर्मुले से कैलकुलेट होती है इस आउसत का एक्षुली में क्या मतलब होता है इसको क्रिकेट के माध्यम से समझते है वंडे मैच में एक पर्टिकुलर टीम पचास ओवर बैटिंग करती है मान लीजे पचास ओवर में टोटल तीन सो रण बनते है अब अगर किसी ने मैच नहीं देखा है तो हम उसे इस तरह से समझा सकते हैं कि आप ऐसे मान लो तीन सो रण यानि टोटल रण डिवाड़ेड बाई टोटल ओवर छे रण प्रती ओवर के हिसाब से बैटिंग हुई है यानि आप ऐसे मान लो जैसे हर ओवर में छे छे रण बने है और पचास ओवर में टोटल तीन सो रण टीम ने बनाए इससे आपको एक ओवर ओल रैपिडिटी मिलती है कि इनिंग इस तरीके से पेस हुई है पर क्या एक्ष्वली में हर ओवर में छे रण बने होंगे नई हो सकता है किसी ओवर में तीन रण बने हों कोई ओवर मैडन गया हो किसी ओवर में पंदरा रण बने हों तो यह जो एवरेज है वो पूरी जर्णी का एक ओवर ओल रैपिडिटी प्रदान करता है कि आप ऐसे मोटे तोर पर मान लीजिए कि जो इनिंग है वो इस तरीके से पेस हुई है उसी तरह से जब आप औस चाल निकालेंगे तो आप समझ सकते हैं कि मैंने जो यात्रा करी है वो overall मोटे मोटे तोर पर इस speed से टै की है वो होती है हमारी औस चाल तो आई होप आपको औस चाल का भी concept clear हो गया होगा इसका जो formula है वो भी clear हो गया होगा औस चाल हमेशा होता है कुल चली गई दूरी बटे में कुल लगा समय अब कुछ important facts देखते हैं सबसे पहले बात करते हैं प्रकाश की चाल की इसे हम represent करते हैं C से प्रकाश की चाल इस universe में travel करने की maximum speed limit है कोई भी पिंड, कोई भी कर्ण चाहे वो द्रवे का कर्ण हो या फिर वो energy का particle हो वो प्रकाश की चाल से तेज नहीं चल सकता तो प्रकाश की चाल basically इस ब्रह्मान में एक तरह से cosmic speed limit है इसे सिद्ध किया था Albert Einstein ने सन 1905 इश्वी में प्रकाश की चाल निरवात में होती है 3 into 10 to the power 8 meter per second और कोई भी चीज, कोई भी कर्ण चाहे वो पदार्थ का कर्ण हो, चाहे वो उर्जा का कर्ण हो प्रकाश की चाल से तेज नहीं चल सकता तो ये ब्रह्माण में चलने की maximum speed limit है और प्रकाश के साथ साथ जितनी भी वैदुचुमबकी तरंगे होती है जैसे रेडियो तरंग, जैसे microwave, जैसे अवरक्त, जैसे प्रकाश, जैसे पराबैगनी, जैसे एक्स की रणे और गामा की रणे इन सभी electromagnetic waves की चाल भी प्रकाश की चाल के बराबर होती है तो कभी ऐसा प्रश्ण भी पुछा सकता है कि रेडियो तरंग और प्रकाश तरंग में किसकी चाल ज़्यादा होती है या रेडियो तरंग और पराबैगनी तरंग में किसकी चाल ज़्यादा होती है तो सभी की चाले एक बराबर होती है और सब की सब प्रकाश की चाल यानि 3 x 10 to the power 8 मीटर पर सेकेंड से ही चलती है फिर प्रकाश की चाल पर माध्यम का प्रभाव पड़ता है जैसे इसे माध्यम सघन होता जाता है वैसे वैसे प्रकाश की चाल कम होती चली जाती है निरवात या फिर वायू में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होगी उसके बाद अगर वो पानी में प्रभेश करेगा तो चाल थोड़ी सी कम होगी फिर अगर वो कांच में प्रवेश करेगा, तो चाल थोड़ी सी और कम होगी, और अगर वो हीरे में प्रवेश करेगा, तो उसकी चाल और कम होगी, इन सभी facts को हम light unit में detail में देखेंगे, यहाँ फिर चाल की सिर्फ एक overview हम ले रहे हैं, तो चाल के बारे में जो basic basic चीज़े ह जो important facts है, केवल उन्हीं को देखा जाएगा, तो प्रकाश की चाल clear हो गई आपको, उसके बाद अब बात करते हैं ध्वनी की चाल की, पहली बात ध्वनी की चाल, ठोस में, द्रौ में और गैस में, तीनों में ही निकाली जा सकती है, velocity of sound, ठोस में सबसे अधिक होता है, उसके बाद ध्वनी की चाल, द्रौ में अधिक होती है, और उसके बाद, गैस में होती है, यानि ठोस द्रौ गैस में, अगर हम ध्वनी की चाल को आपस में compare करें, तो ठोस में चाल सबसे ज़्यादा होगी, उसके बाद ध्रौ में और उसके बाद गैस में, और ठोस में भी सबसे ज़्यादा चाल ध्वनी की होती है इस पात में देखिए लोहे को थोड़ा लचीला बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा कार्बन मिलाते हैं फिर उसको हम इंडस्ट्रियल फॉर्म में इस पात बोलते हैं और इस पात में ध्वनी की चाल सबसे जदा होती है, और लगभग 5 km पर सकेंड के आसपास होती है, आपसे ये value तो नहीं पूछी जाएगी, क्योंकि ध्वनी की चाल और भी दूसरे कई factors पर depend करती है, जैसे की temperature पर, जैसे की आदरता पर, जैसे की घनत्व पर, तो ये value नहीं पुछा जाएगा, हमें ये पता होना चाहिए कि ध्वनी की जो चाल है, वो इस पात में maximum होती है, उसके बाद अगर बात करें, एक बड़ा ही important concept है, जिसको हम बोलते हैं, mark संख्या, मैक नमबर, सेमाली जै कोई space probe है, कोई लड़ाकु विमान है, वो किसी particular speed से चल रहा है, तो इस लड़ाकु विमान की चाल, और ध्वनी की चाल का अनुपाद, यानि इसकी चाल, और ध्वनी की चाल का जो ratio होगा, इसे ही हम mark संख्या कहते हैं, तो पहला question तो यही पुछा जा सकता है, कि mark संख्या क्या होता है, तो किसी भी लड़ाकु विमान, या किसी भी space probe, जो बहुत ही high velocity से चलता है, उसकी चाल और ध्वनी की चाल का जो अनुपाद होगा, उसे हम mark संख्या कहेंगे, फिर इस पर question भी पुछा जा सकता है, जैसे उस books में आपको यह 330 meter per second मिलेगा, वो भी सही है, ध्वनी की चाल temperature के साथ साथ बाकी और भी कई factors पर depend करती है, तो 0 degree C पर एक average value है, 332 meter per second, सबसे पहले ध्वनी की चाल को Newton के सुतर से calculate किया गया था, Newton के सुतर से calculate करने के बाद इसकी चाल आई थी 279 meter per second, जो की गलत थी, फि शोधन करने के बाद हमें ध्वनी की चाल 0 degree C पर exact मिली 332 meter per second, तो यह भी पुछा सकता है कि ध्वनी की चाल 0 degree C पर कितनी होती है, तो उसका जो answer होगा, वो होगा 332 meter per second, फिर देखी temperature बढ़ाने पर ध्वनी की चाल बढ़ती है, अगर हम temperature को, यह भी बहुत important fact है, यह भी competition म कई बार पुछा गया है, अगर आप temperature को 1 degree C बढ़ाएंगे, तो ध्वनी की चाल में 0.61 meter per second की वृद्धी होगी, तो यह fact भी आपको याद रहना चाहिए, कि अगर हम temperature को 1 degree C increase करेंगे, तो जो ध्वनी की चाल में increment होगा, वो 0.61 meter per second का होगा, अब वापस आते हैं, यहां Mark संख्या पर, इस पे numerical question भी set किया जा सकता है, for example मान लीजे, Mark संख्या आपको 4 दे दीजए, और कहा जाए कि velocity of sound 330 meter per second है, आप उस वायू यान की चाल बताईए, या आप उस लड़ाकु विमान की चाल बताईए, इस Mark संख्या की जगा 4 put करेंगे, इसकी जगा 330 put करेंगे, औ और यहां से cross multiplication करके, हम उस स्पेस प्रोब की या लड़ाकु विमान की चाल निकाल सकते हैं, तो इस पे question भी बन सकता है, important concept है, फिर देखिए, यह जो formula पढ़ा अभी हम लोगों ने, Mark संख्या is equals to, इस वायू यान की चाल, बते में ध्वानी की चाल, सोची जगा अगर Mark सं multiplication करने पर हमें इसकी स्पीड ध्वानी की चाल के बराबर आएगी, तो अगर ऐसा होता है, तो हम उसे ध्वानिक स्पीड बोलते हैं, अगर Mark संख्या एक से ज़्यादा होता है और पान से कम होता है, तो हम बोलते हैं कि यह परा ध्वानिक चाल है, सूपर सोनिक स्पीड है, और अगर Mark संख्या पान से भी ज़्यादा होती है, तो हम बोलते हैं कि यह हाईपर सोनिक स्पीड है, तो यहाँ Mark संख्या अगर वन होगा, तो सोनिक स्पीड अगर ग्रेटर दैन वन होगा, लेकिन पान से कम होगा, मैक नमबर ग्रेटर दैन वन बट लेस दैन फाइव, तो जो स्पीड होगी उसे हम बोलेंगे कि यह सूपर सोनिक स्पीड है, और अगर यह मैक नमबर ग्रेटर दैन फाइव है, तो हम बोलेंगे कि यह हाईपर सोनिक स्पीड है, तो यह फैक्ट भी आपसे पूछा जा सकत और आईए अब बात करते हैं पलायन चाल की चाल की बात हो और पलायन चाल की बात ना हो ये थोड़ा ठीक नहीं होगा तो अगला शे following कि प्रित्वी की सता है प्रित्वी की सता को अगर किसी अब्जेक्ट इंफानाइट पर चला जाता है और फिर कभी भी वापस लॉट कर रही आता उसे ही हम पलायन चाल कहते हैं प्रिथ्वी सत्व पर जो पलायन चाल की वैल्यू है वो 11.2 ध्यान दीजेगा किलो मीटर पर सेकेंड होती है तो प्रिथ्वी की सत्व पर किसी भी ऑब्जेक्ट को फेके जाने की वह मिनिममम स्पीड जिससे वो इंफानाइट पर चला जाता है और वापस लॉट कर रही आता पलायन चाल कहलाता है और उसकी जो वैल्यू है वो अर्थ सर्फेस पर 11.2 किलो मीटर पर सेकेंड होती है फिर किसी भी ऑब्जेक्ट की जो पलायन चाल है वो फेके जाने वाले डिरेक्शन पर डिपेंड नहीं करती है यानि आप किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी भी डिरेक्शन में फेकिए बस ओपेन स्पेस में उसे फेक ना होगा और अगर आप उसे 11.2 किलो मीटर पर सेकेंड स उसके लिए पलायन चाल सेम होगी लेकिन पलायन चाल उस ग्रह के या फिर उपग्रह के मास पर निर्भर करती है जहां पर खड़े होकर आप उस अबजेक्ट को फेक रहे हैं तो सिंस यहां इसका डिरेक्शन मैटर नहीं करता इसलिए मैंने पलायन वेक के स्थान पर पलायन चाल लिखा है और यह अलग-अलग ग्रहों के लिए अलग-अलग होता है इसे कोई बड़ा ग्रह है जिसमें ग्रेविटेशनल पावर ज़्यादा है तो स्वभाविक सी बात है उसकी सता से किसी भी पिंड को इन्फानाइट तक प्रोजेक्ट करने के लिए हमें ज्यादा चाल देनी होगी और चंद्रमा जैसे छोटे उपग्रह पर जहांकि ग्रेविटेशनल पावर कम है आप अपेक्षाकृत कम चाल सही किसी भी पिंड को फेक देंगे तो वो इन्फानाइट पर चला जाएगा तो पलायन चाल की वैल्यू चंद्रमा के लिए होती है 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड तो ये दुनों डेटा हमें याद रहने चाहिए और आईए अब देखते हैं चाल को मेजर करने के कुछ खास-खास मेजरिंग नहीं किया है उन्हें यहाँ पर देखते हैं उनमें सबसे पहला यंद्र है राडार पहली बात तो इसका फूल फॉर्म ही इंपोर्टेंट है और फूल फॉर्म हमें पता होना चाहिए इसका जो फूल फॉर्म होता है वो है रेडियो डिटेक्शन and ranging इसका use क्या होता है इसका use होता है वाईुयान की चाल और गती की दिशा को मेजर करने में जो काम धरातल के उपर राडार करता है ठीक वही काम पानी में सोनार करता है तो अगला हमारा यंत्र है जो काफी important है इसका नम है सोनार इसका भी हमें फूल फार्म पता होना चाहिए साउंड नेविगेशल एंड रेंजिंग इससे हम समुदर में डूबे हुए जहाज के मल्बों का पता लगाते हैं या फिर समुदर में कोई भी चीज जैसे टॉर्पीडो वेगरा या कोई भी मचली किस पर्टिकुलर स्पीड से जा रही है उसे भी मेजर करते हैं तो जो काम धरातल के उपर राडार करता है वही काम समुदर में या पानी के सता के नीचे सोनार करता है राडार में जिन तरंगों का संप्रेशन होता है वो रेडियो तरंगे होती है और सोनार में जिन तरंगों का संप्रेशन होता है वो sound waves होती है तो ये भी हमें पता होना चाहिए अगला जो यंत्र है उसका नाम है lidar इसका भी पहली बाद तो full form पता होना चाहिए light, detection and ranging इस यंत्र से संप्रेशित तरंगे यानि इस यंत्र से जो निकलने वाली तरंगे हैं वो प्रकाश की तरंगे होती है और इस यंत्र का प्रयोग कहां पर किया जाता है इसा माल लिजे आपके सामने कोई भी वाहन बहुत ही high velocity से गुजर रहा हो तो उसकी चाल को measure करने के लिए हम इस यंत्र का use करते हैं इसी यंत्र के प्रयोग से जिसको कभी-कभी speed gun भी बुला जाता है कोई भी baller जब balling करता है तो उसके ball की speed को भी इसी particular यंत्र से मापा जाता है तो ये थे कुछ खास हैसे यंत्र जिनका अलग-अलग जगा अलग-अलग प्रकार की चालों को measure करने में किया जाता है इसके लाबा speedometer मैंने पहले ही बताया है आपको उसे वाहन की चाल को मापा जाता है जैसे animometer, tachometer इन सब के बारे में मैंने विस्तार से उस video में वर्णन किया है उस video को भी आपको देखना चाहिए तो ये थे कुछ खास measuring instrument जिससे चाल को measure किया जाता है और अब आईए चाल पर कुछ questions को solve करके देखते हैं तो आईए कुछ important questions को देखते हैं पहले video को pause करके आप इन प्रशनों को खुद से हल करिए और फिर video को चला कर देखिए कि आप कितने प्रशन सही बना पाते हैं तो पहला प्रशन है वेग की मात्रा कहलाती है वेग की मात्रा मतलब वेग का magnitude या वेग की value पुछे जा रही है तो वेग का जो magnitude होता है उसे हम चाल कहते हैं तो इसका सही उतर होगा option D चाल question number 2 प्रिथवी की सता से पलायन चाल का मान कितना होगा तो प्रिथवी की सता से जो पलायन चाल की value होती है वो होती है 11.2 km per second तो इसका option A सही है question number 3 0 degree C पर ध्वानी की चाल है 0 degree C पर ध्वानी की चाल 330 m2 per second होती है कुछ book में आपको 332 m2 per second मिलेगा पर इन दोनों के नस्दिक जो भी option में दिया जाएगा वही हमारा सही उत्तर होगा तो इसका option A correct है 330 m2 per second question number 4 राडार से संप्रेशित तरंगे हैं तो राडार यानी radio detection and ranging ये कैसा यंत्र है जिससे वायुयान की गतिया और दिशा को मापा जाता है और इससे जो तरंगे निकलती है वो radio तरंगे होती है और radio तरंगे एक electromagnetic wave है question number 5 में कहा जा रहा है radio तरंग की चाल प्रकाश तरंगों से जितनी भी electromagnetic radiation होती है चाहे radio तरंग हो चाहे infrared हो चाहे light wave हो चाहे x-rays हो चाहे gamma rays हो चाहे ultraviolet rays हो सभी की चाल प्रकाश के चाल की ही बराबर होती है तो इसका सही उत्तर होगा option C बराबर होती है question number 6 देखते हैं यदि वायू में ध्वनी की चाल 330 मीटर पर सेकेंड हो तथा किसी वायूयान के लिए mark संख्या दो हो तो वायूयान की चाल क्या होगी question number 6 option B सही है 660 मीटर पर सेकेंड question number 7 पुलिस उचे वेक से चलने वाले वाहनों की चाल किस यंदर से मापती है तो इसका सही उत्तर होगा लिडार विदेशों में पुलिस के पास लिडार नामा के अंदर होता है और सड़क पर जो भी व्यक्ति जो उचितम सीमा निरधारित की गई है सड़क को क्रॉस करने की उससे अगर तेज अपने वाहनों को ले जाते हैं तो लेडार से वो उनका पता लगा लेते हैं और फिर जुर्माना लगाया जाता है पर इंडिया में शायद ऐसा नहीं होता है और इसी में धोनी के चाल सबसे ज़्यादा होती है अगला क्वेश्चन है किसी पिंट द्वारा चली गई कुल दूरी और लिएगे कुल समय का अनुपात क्या कहलाता है और अप्शन ए है प्रतिछिप्त चाल रिक्वायल स्बीड जब बंदूक से या तोप से जब गोला या गोली निकलती है तो बंदूक या फिर तोप जिस चाल से पीछे जाता है उसे हम प्रतिछिप्त चाल कहते है और अप्शन सी पलायन चालिये तो हम लोगों ने इस वीडियो में डिसकस किया ही था वो आपको समझ में आया या नहीं या फिर और आपकिस पर्टिकुलर टॉपिक पर मुझसे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताईए इस वीडियो को अपने जैसे ही प्रिपरेशन करने वाले दूसरे स्टूडेंट्स के साथ में शेर कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद and wish you all the best